नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों o2ndigitaleducation पर आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आशा करता हूं बेटा आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। बेटा मैं आपका फिजिक्स टीचर Arvind Sharma। बेटा आज हम बात करने वाले हैं अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। इससे पहले बेटा हमने इससे पहले वाली वीडियो में पढ़ा था प्रतिबिंब बनाने के नियम। प्रतिबिंब बनाने के नियम बेटा मैं रिपीट करते हुए, प्रतिबिंब बनाने के नियम को रिपीट करते हुए मैं आपको लेकर चलता हूं अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। अगर बेटा मैं आपसे बात करूं प्रतिबिंब बनने के नियम में, पहला नियम हमारे पास था मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरण। मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरण परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। नियम नंबर दो बेटा, मुख्य फोकस से होकर आने वाली आपतित प्रकाश किरण परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। नियम नंबर तीन बेटा, वक्रता केंद्र से होकर आने वाली आपतित प्रकाश किरण परावर्तन के बाद उसी मार्ग से वापस लौट जाती है, अर्थात वक्रता केंद्र से वापस चली जाती है। आज का टॉपिक बेटा हमारा अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। फर्स्ट कंडीशन बेटा, जब वस्तु अनंत पर रखी हो, जब वस्तु अनंत पर रखी हो। माना बेटा M1 M2 एक अवतल दर्पण है, M1 M2 एक अवतल दर्पण है जिसकी मुख्य अक्ष पर अनंत पर एक वस्तु AB रखी है, एक वस्तु AB रखी है। बेटा अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें एक दूसरे के समांतर होती हैं। पहली आपतित प्रकाश किरण BE, पहली आपतित प्रकाश किरण BE मुख्य फोकस से होकर आती है, परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। किसके समांतर हो जाती है बेटा? मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। दूसरी आपतित प्रकाश किरण CM, दूसरी आपतित प्रकाश किरण CM परावर्तन के बाद उसी मार्ग से वापस लौट जाती है। बेटा ये हमने प्रतिबिंब बनाने का नियम पढ़ा था बेटा। जब भी कोई आपतित किरण मुख्य फोकस से होकर आएगी, परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। वक्रता केंद्र से होकर आने वाली आपतित प्रकाश किरण परावर्तन के बाद उसी मार्ग से वापस लौट जाएगी। तो बेटा ये दोनों परावर्तित किरणें एक दूसरे को जिस बिंदु पर काटती हैं, एक दूसरे को जिस बिंदु पर मिलती हैं, बी डैश बिंदु। कौन सा बिंदु बेटा? बी डैश बिंदु। बी डैश बिंदु ए डैश बी डैश वस्तु ए बी का प्रतिबिंब कहलाता है। कौन सा प्रतिबिंब बेटा? वस्तु ए बी का ए डैश बी डैश प्रतिबिंब कहलाता है। किस पर बना बेटा? मुख्य फोकस पर। किस पर बना बेटा? मुख्य फोकस पर। बेटा दोबारा ध्यान दीजिएगा, माना M1 M2 एक अवतल दर्पण है जिसकी मुख्य अक्ष पर एक वस्तु ए बी रखी है।
अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें बीई, पहली आपतित प्रकाश किरण बीई मुख्य फोकस से होकर आती है, परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। दूसरी आपतित प्रकाश किरण सीएम वक्रता केंद्र से होकर आती है और उसी मार्ग से वापस लौट जाती है। ये दोनों परावर्तित किरणें जिस बिंदु पर एक दूसरे से मिलती हैं या एक दूसरे को काटती हैं, वहाँ हमारा बेटा ए डैश बी डैश वस्तु ए बी का प्रतिबिंब बनता है। बेटा प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब बना बेटा फोकस पर, मुख्य फोकस पर, और कैसा है बेटा? वास्तविक, उल्टा, और आकार की बात करें तो वस्तु से छोटा, वास्तविक, उल्टा और वस्तु से छोटा। चलिए बेटा नंबर दो कंडीशन हमारे पास है, जब वस्तु अनंत व वक्रता केंद्र के बीच रखी हो, जब वस्तु अनंत व वक्रता केंद्र के बीच रखी हो, या हम बेटा दूसरे शब्दों में कहें जब वस्तु वक्रता केंद्र के पीछे रखी हो, वक्रता केंद्र के पीछे रखी हो। माना M1 M2 एक अवतल दर्पण है जिसकी मुख्य अक्ष पर वक्रता केंद्र और अनंत के बीच एक वस्तु AB रखी है। वक्रता केंद्र और अनंत के बीच एक वस्तु AB रखी है। बेटा पहली आपतित प्रकाश किरण बीई, पहली आपतित प्रकाश किरण बीई मुख्य अक्ष के समांतर आती है, परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। पहली आपतित प्रकाश किरण बीई मुख्य बीई मुख्य अक्ष के समांतर आती है, परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। दूसरी आपतित प्रकाश किरण वक्रता केंद्र से होकर आती है, परावर्तन के बाद उसी मार्ग से वापस लौट जाती है। ये दोनों परावर्तित किरणें, ये दोनों परावर्तित किरणें एक दूसरे से जिस बिंदु पर मिलती हैं या जिस बिंदु पर काटती हैं, उस बिंदु पर वस्तु ए बी का प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। वस्तु ए बी का प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। क्या स्थिति है बेटा प्रतिबिंब की? प्रतिबिंब की स्थिति वक्रता केंद्र और किसके बीच बेटा? मुख्य फोकस के बीच बनता है। किसके बीच बना बेटा? सी वक्रता केंद्र व एफ के बीच बनता है। अगर बेटा इसकी प्रकृति की बात करें, किसकी बात बेटा? प्रतिबिंब की प्रकृति की आकार की बात करें तो कैसा है बेटा? वास्तविक, उल्टा और बेटा वस्तु से छोटा, वस्तु से छोटा।
चलिए बेटा, हमारे पास नेक्स्ट कंडीशन नंबर तीन, जब वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित हो, वक्रता केंद्र सी पर स्थित हो, माना बेटा M1 M2 एक अवतल दर्पण है जिसकी मुख्य अक्ष पर स्थित वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र सी पर एक वस्तु ए बी रखी है, एक वस्तु ए बी रखी है। पहली आपतित प्रकाश किरण बीई मुख्य अक्ष के समांतर आती है और परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। पहली आपतित प्रकाश किरण बीई मुख्य अक्ष के समांतर आती है और परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। दूसरी आपतित प्रकाश किरण, दूसरी पर, दूसरी आपतित प्रकाश किरण बी एम मुख्य फोकस से होकर आती है, परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। ये दोनों परावर्तित किरणें एक दूसरे को जिस बिंदु पर काटती हैं या जिस बिंदु पर आकर मिलती हैं, वहाँ वस्तु ए बी का प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। कौन सा प्रतिबिंब बेटा? वस्तु ए बी का प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। बेटा प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब कहाँ बनता है? प्रतिबिंब की स्थिति, जब आपकी वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित थी तो सी पर, किस पर बना बेटा? जब वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित है तो प्रतिबिंब भी किस पर बनता है बेटा? सी पर। सी मतलब बेटा वक्रता केंद्र पर। आकार की बात करें बेटा तो आकार इसका वस्तु के बराबर होता है, वस्तु के समान, वस्तु के बराबर लंबाई का प्रतिबिंब बनता है। अगर बेटा हम बात करें प्रकृति की तो प्रतिबिंब बनता है बेटा आपका वास्तविक और उल्टा, वास्तविक और उल्टा। कैसा बनता है बेटा? वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनता है। बेटा ध्यान दीजिए, अगर आपकी वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित है तो उसका प्रतिबिंब वस्तु की बराबर लंबाई का वक्रता केंद्र पर ही वास्तविक उल्टा और वस्तु के समान बराबर लंबाई का बनता है। बेटा हमारे पास नेक्स्ट कंडीशन है, जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच रखी हो, जब वस्तु सी और एफ के बीच रखी हो, माना बेटा M1 M2 एक अवतल दर्पण है जिसकी मुख्य अक्ष पर वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस सी और एफ के बीच वस्तु ए बी रखी है। क्या रखी है बेटा? वस्तु ए बी रखी है। पहली आपतित प्रकाश किरण, पहली आपतित प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर आती है। किसके बेटा? मुख्य अक्ष के समांतर आती है। पहली आपतित प्रकाश किरण बीई परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। दूसरी आपतित प्रकाश किरण मुख्य फोकस से होकर आती है, परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। ये दोनों परावर्तित किरणें, ये दोनों परावर्तित किरणें एक दूसरे से जिस बिंदु पर मिलती हैं या एक दूसरे को जिस बिंदु पर काटती हैं, वहाँ वस्तु ए बी का प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। कौन सा प्रतिबिंब बेटा? वस्तु का प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति। मेरे प्यारे बच्चों, जो प्रतिबिंब है वो सी के पीछे, हम कह सकते हैं सी के पीछे, या फिर हम कह सकते हैं बेटा सी व अनंत के बीच, सी व अनंत के बीच, यहां बनता है बेटा आपका प्रतिबिंब। अगर बेटा इसकी प्रकृति की बात करें तो आपका कैसा होगा बेटा? वास्तविक, उल्टा, वस्तु से बहुत बड़ा। आकार कैसा होगा बेटा? वस्तु से बहुत बड़ा। जब आपकी वस्तु वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच रखी होगी तो आपका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र के पीछे, या हम कह सकते हैं वक्रता केंद्र और अनंत के बीच बनता है। कैसा होगा बेटा? वास्तविक होगा, उल्टा होगा और वस्तु के आकार से बहुत बड़ा होगा। हमारे पास बेटा नंबर पांच पॉइंट आता है, जब वस्तु मुख्य फोकस पर रखी हो, जब वस्तु मुख्य फोकस पर रखी हो। बेटा माना M1 M2 एक अवतल दर्पण है, M1 M2 एक अवतल दर्पण है जिसके मुख्य अक्ष पर स्थित मुख्य फोकस पर एक वस्तु AB रखी है, एक वस्तु AB रखी है। पहली आपतित प्रकाश किरण BE मुख्य अक्ष के समांतर, पहली आपतित प्रकाश किरण BE मुख्य अक्ष के समांतर आती है, परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। दूसरी आपतित प्रकाश किरण वक्रता केंद्र सी से होकर आती है, वक्रता केंद्र सी से होकर आती है, परावर्तन के बाद उसी मार्ग से वापस लौट जाती है। परावर्तन के बाद उसी मार्ग से वापस लौट जाती है। ये दोनों परावर्तित किरणें अनंत पर एक दूसरे से मिलती हैं। किस पर बेटा? ये दोनों परावर्तित किरणें एक दूसरे से अनंत पर मिलती हैं। तो जब वस्तु आपकी ए बी मुख्य फोकस पर स्थित हो तो आपका प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। कहाँ बनता है बेटा? अनंत पर बनता है। प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब कहाँ बनता है बेटा? आपका प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। जब आपकी वस्तु कहाँ रखी हो बेटा? मुख्य फोकस पर स्थित हो तो आपका प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। प्रकृति कैसी होगी बेटा इसकी? प्रकृति वास्तविक, उल्टा और आकार की बात करें तो बेटा वस्तु से, प्रकृति कैसी होगी बेटा? वास्तविक, उल्टा और वस्तु से बड़ा। आगे बेटा अगर हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है जब वस्तु, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं बेटा, नेक्स्ट पॉइंट है जब वस्तु दर्पण के ध्रुव व उसके फोकस के बीच रखी हो। जब वस्तु दर्पण के ध्रुव व उसके फोकस के बीच रखी हो। बेटा दर्पण का ध्रुव P और आपका मुख्य फोकस F, उनके बीच एक वस्तु रखी है बेटा ए बी। माना M1 M2 एक अवतल दर्पण है जिसकी मुख्य अक्ष पर ध्रुव व उसके फोकस के बीच एक वस्तु ए बी रखी है। पहली आपतित प्रकाश किरण बीई, पहली आपतित प्रकाश किरण बीई मुख्य अक्ष के समांतर आती है, परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर सीधी चली जाती है। दूसरी आपतित प्रकाश किरण, दूसरी आपतित प्रकाश किरण वक्रता केंद्र से होकर आती है, परावर्तन के बाद उसी मार्ग से वापस लौट जाती है। इन दोनों परावर्तित किरणों को, इन दोनों परावर्तित किरणों को पीछे की ओर बढ़ाने पर, पीछे की ओर या आगे की ओर बढ़ाने पर ये दोनों दर्पण के पीछे एक दूसरे से जिस बिंदु पर मिलती हैं वहाँ ए डैश बी डैश वस्तु ए बी का प्रतिबिंब बनता है। दर्पण के पीछे ए डैश बी डैश वस्तु ए बी का प्रतिबिंब बनता है। और जो प्रतिबिंब है वो आपका कैसा है बेटा? सीधा, आभासी, सीधा और आभासी। अगर हम बेटा स्थिति की बात करें तो स्थिति कहाँ बनता है बेटा? दर्पण के पीछे। कहाँ बनता है बेटा? दर्पण के पीछे। और बेटा अगर आकार की बात करें तो वस्तु से बहुत बड़ा, वस्तु से बहुत बड़ा प्रतिबिंब बनता है। बेटा हमने ये जो छह पॉइंट पढ़े हैं, अगर हम इन्हें एक ही टेबल में देखें तो ध्यान देना, और बेटा याद करने का तरीका थोड़ा ध्यान देना, आपको यही याद हो जाएगा। हमारे पास दर्पण, कौन से दर्पण से हमने छह की छह स्थिति अवतल दर्पण की थी। आपके पास वस्तु की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति और आपकी बेटा उसका आकार और प्रकृति। प्रतिबिंब की प्रकृति और आकार कैसा होगा। फर्स्ट कंडीशन, जब अवतल दर्पण है हमारे पास और वस्तु कहां स्थित है बेटा? अनंत पर, तो प्रतिबिंब बनता है बेटा फोकस पर, और कैसा होगा बेटा? वास्तविक, उल्टा और वस्तु। अगर बेटा मैं बात करूं अवतल दर्पण से सिर्फ एक कंडीशन है, जब आपका जो वस्तु है वो P तथा F के बीच हो, बोले तो बेटा ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच हो, तो सिर्फ तब एक ही कंडीशन है जब हमारे पास वो आभासी और सीधा बनता है। नहीं तो बेटा पांच की पांच कंडीशन जो बची है आपकी, उनमें सब में आपका वास्तविक और उल्टा बनेगा। अवतल दर्पण से कौन सा बनेगा बेटा? वास्तविक और उल्टा। प्रकृति तो बिल्कुल बेटा याद कर लीजिए, सिर्फ एक स्थिति है जब आपका वस्तु P तथा F ध्रुव और फोकस के बीच रखी हो, तब आपका दर्पण के पीछे आभासी और सीधा बनता है। नहीं तो बेटा जो पांच कंडीशन है सब में जो प्रकृति है वो क्या है? वास्तविक और उल्टा, वास्तविक और उल्टा। सेकंड कंडीशन बेटा, जब वस्तु हमारे पास वक्रता केंद्र और अनंत के बीच हो, वक्रता केंद्र और अनंत, सी यानी कि वक्रता केंद्र के पीछे, तो प्रतिबिंब बनता है एफ और सी के बीच, मुख्य फोकस और वक्रता केंद्र के बीच। बनेगा कैसा बेटा? वास्तविक बनेगा, उल्टा होगा और वस्तु से आकार में कैसा होगा? छोटा होगा। तीसरी कंडीशन बेटा, जब आपकी वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित हो, किस पर स्थित हो बेटा? जब आपकी वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित हो, सी पर स्थित हो, तो आपका प्रतिबिंब भी वक्रता केंद्र पर बनेगा और आकार में कैसा होगा? वस्तु से बहुत बड़ा, सॉरी बेटा, वस्तु के बराबर होगा। कैसा होगा बेटा? वस्तु के बराबर होगा और वास्तविक और उल्टा होगा। अगर हम बेटा नेक्स्ट पॉइंट चार की बात करें, जब आपकी वस्तु सी तथा एफ के बीच हो, किसके बीच बेटा? वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच, तो जो आपका प्रतिबिंब है वो अनंत और वक्रता केंद्र के बीच, हम कह सकते हैं बेटा वक्रता केंद्र के पीछे बनता है। कैसा होगा बेटा? वास्तविक होगा, उल्टा होगा और वस्तु से बड़ा होगा। नेक्स्ट कंडीशन हमारे पास आती है बेटा, जब आपकी वस्तु मुख्य फोकस पर हो, किस पर हो बेटा? जब आपकी वस्तु मुख्य फोकस पर हो तो प्रतिबिंब कहां बनेगा? अनंत पर बनेगा। और कैसा होगा? वास्तविक, उल्टा और वस्तु से बड़ा। नेक्स्ट कंडीशन आती है बेटा, लास्ट कंडीशन, पी तथा एफ के बीच। जब आपकी वस्तु ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच स्थित हो तो आपका जो प्रतिबिंब है वो दर्पण के पीछे बनता है। और कैसा होता है बेटा? दर्पण के पीछे बनता है, सीधा, आभासी और वस्तु से बहुत बड़ा। अब बेटा याद करने का तरीका देखिए। हमारे पास में बेटा अगर हम कहें आपसे कि हमारी जो वस्तु है वो वक्रता केंद्र पर है, सॉरी बेटा, हमारी जो वस्तु है वो किस पर स्थित है? अनंत पर। तो प्रतिबिंब कहां बना बेटा? फोकस पर। किस पर बना बेटा प्रतिबिंब? फोकस पर बना, जब वस्तु आपकी अनंत पर थी। तो बेटा आप ध्यान रखना, अगर वस्तु फोकस पर है तो प्रतिबिंब अनंत पर होगा। अगर वस्तु किस पर है बेटा? अनंत पर, तो प्रतिबिंब कहां? फोकस पर। अब हम क्या करें, अगर वस्तु फोकस तो प्रतिबिंब अनंत। देखो ध्यान से, वस्तु किस पर? फोकस पर, प्रतिबिंब कहां बना? अनंत पर। दूसरी कंडीशन बेटा, वक्रता केंद्र व अनंत के बीच, अगर आपकी वस्तु वक्रता केंद्र के पीछे हो, यानी कि अनंत और वक्रता केंद्र के बीच, तो जो प्रतिबिंब है वो एफ और सी के बीच बनता है, मुख्य फोकस और वक्रता केंद्र के बीच बनता है बेटा। तो अब याद कर लीजिए, अगर आपकी वस्तु मुख्य फोकस और वक्रता केंद्र के बीच है तो प्रतिबिंब अनंत और वक्रता केंद्र के बीच बनेगा, वक्रता केंद्र के पीछे बनेगा। देखो बेटा ध्यान से, वस्तु कहां है बेटा? सी और एफ के बीच। प्रतिबिंब कहां चला गया बेटा? अनंत और वक्रता केंद्र के बीच। एक कंडीशन है बेटा हमारे पास, जब वस्तु वक्रता केंद्र पर तो प्रतिबिंब भी वक्रता केंद्र पर, अगर वस्तु सी पर तो प्रतिबिंब भी सी पर बनेगा। लास्ट कंडीशन बची बेटा हमारे पास में, अगर हम बात करें पी और एफ के बीच, और ये सबसे छठी कंडीशन आपको मैंने बताया कि आपकी पांच कंडीशन में प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टे बनते हैं, और यही छठी कंडीशन है अवतल दर्पण में, जिसमें एक प्रतिबिंब सीधा और आभासी बनता है, और वो भी कहां बेटा? दर्पण के पीछे और वस्तु से बहुत बड़ा, वस्तु से बहुत बड़ा बनता है बेटा। बेटा दोबारा रिपीट करना चाहूंगा, अगर हमारी वस्तु अनंत पर है, किस पर है बेटा? अनंत पर, तो प्रतिबिंब कहां बनता है? फोकस पर। अब बेटा याद कर लीजिए, अगर वस्तु फोकस पर है तो प्रतिबिंब अनंत पर है। प्रतिबिंब कहां बेटा? अनंत पर। दूसरी कंडीशन बेटा, अगर वस्तु वक्रता केंद्र और अनंत के बीच है, किसके बेटा? वक्रता केंद्र और अनंत के बीच, तो प्रतिबिंब बनता है मुख्य फोकस और वक्रता केंद्र के बीच। अब याद करिए बेटा, अगर वस्तु आपकी मुख्य फोकस और वक्रता केंद्र के बीच है तो प्रतिबिंब भी बनेगा वक्रता केंद्र और अनंत के बीच में, वक्रता केंद्र के पीछे।
तीसरी कंडीशन बेटा, अगर आपकी वस्तु वक्रता केंद्र पर है तो प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर बनेगा। चौथी कंडीशन बेटा, अगर वस्तु वक्रता केंद्र और एफ़ के बीच है, वक्रता केंद्र और एफ़ के बीच, सी और एफ़ के बीच है, तो प्रतिबिंब अभी बताया बेटा कहां बनेगा? अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में, वक्रता केंद्र के पीछे। हमारे पास बेटा नेक्स्ट कंडीशन नंबर पांच, अगर वस्तु फोकस पर है, किस पर है बेटा? फोकस पर, मुख्य फोकस एफ पर, तो प्रतिबिंब बनेगा अनंत पर, और वस्तु अनंत तो प्रतिबिंब फोकस। अगर हमारे पास बात करें लास्ट, पी और एफ के बीच, ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच, तो प्रतिबिंब बनता है दर्पण के पीछे, सीधा आभासी वस्तु से बहुत बड़ा। आशा करता हूं बेटा आप बहुत अच्छे से अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना बहुत अच्छे तरीके से आप इन्हें समझ गए होंगे। बेटा मैंने इसमें आपको साथ साथ रिपीट भी किया था प्रतिबिंब बनाने के नियम। आशा करता हूं आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर बेटा आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। बेटा मैं आपसे बता दूं, आप हमारे o2ndigitaleducation को INSTAGRAM पे भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने आपसे बेटा पहले भी बताया था, हम डाउट सेशन लेकर आ रहे हैं। अगर आप UP Board के बच्चे हो तो आप UP Board के व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसका सॉल्यूशन सैटरडे और संडे होता है। और अगर आप बेटा CBSE Board के स्टूडेंट्स हैं तो आप बेटा CBSE व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, उसका सॉल्यूशन भी बेटा सैटरडे और संडे होता है। सॉल्यूशन की बात करूं बेटा, जो टॉपिक हमने आपको पढ़ाई और वहां से आपका कोई भी डाउट सेशन है, आपको कोई डाउट है, समझ में नहीं आ रहा है पॉइंट, तो आप वहां हमसे डायरेक्ट सीधे जुड़ सकते हो व्हाट्सएप पर। आप हमारे INSTAGRAM पेज को भी फॉलो कर सकते हो, INSTAGRAM पेज है o2ndigitaleducation। धन्यवाद मेरे प्यारे।